नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का शिक्षाप्रवाह में। मैं करुणा आज CLASS-9th के स्टूडेंट्स के लिए लेकर आई हूँ उनका हिंदी ए का सैम्पल पेपर। ये बिल्कुल इसी तरह का सैम्पल पेपर है जैसा आपका फाइनल सेकेंड टर्म का पेपर आने वाला है। तो बेटा आप सभी को पता है कि दो घंटे का आपका पेपर होने वाला है और चालीस मार्क्स का पेपर आपका होगा। और ये जो पेपर है बेटा आपका दो खंड में डिवाइड होगा, खंड का और खा। और सभी प्रश्न बेटा आपको करने हैं और स्वच्छता का ध्यान रखना है करते वक्त। खंड का में तीन प्रश्न दिए गए हैं और वो कितने मार्क्स के होंगे वो उस क्वेश्चन के आगे मेंशन किया गया है। खंड खा में बेटा चार प्रश्न हैं जो आपको करने हैं और उनके मार्क्स भी क्वेश्चंस के आगे ही दिए गए हैं। तो बेटा मैं पेपर शुरू करने से पहले आप सभी से ये बोलना चाहूँगी कि आप प्लीज़ अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन भी प्रेस कर दें जिससे कि इसी तरह की बाकी सब्जेक्ट्स की वीडियो भी आप तक पहुंचती रहें। तो बेटा शुरू करते हैं हमारा खंड का, जो कि होने वाला है आपका पाठ्य पुस्तक और पूरक पाठ्य पुस्तक पर आधारित। और बेटा ये बीस अंक का आपका आने वाला है। इन क्वेश्चंस के जो आंसर हैं बेटा आपको पच्चीस से तीन शब्दों में लिखने हैं। इसके अंदर सबसे पहला प्रश्न है, सांवले सपनों की याद नामक पाठ में घटित कौन सी घटना ने सलीम अली के जीवन को बदल दिया और उन्हें पक्षी प्रेमी बना दिया? तो बेटा इसके आंसर में आप यहाँ पर लिख सकते हैं कि एक बार बचपन में सलीम अली की एयर गन से एक गौरैया घायल होकर गिर पड़ी। इस घटना ने सलीम अली के जीवन की दिशा को बदल दिया। वो गौरैया की देखभाल, सुरक्षा और खोजबीन में जुट गया। उसके बाद सलीम की रुचि पूरे पक्षी संसार की ओर मुड़ गई और वो पक्षी प्रेमी बन गए। ठीक है बेटा, अब इसी खंड आ में ही आपसे दूसरा प्रश्न पूछा गया है जो है सांवले सपनों की याद नामक पाठ में सलीम अली ने पूर्व प्रधानमंत्री के सामने किन घटनाओं का चित्र खींचा होगा जिससे कि उनकी आंखें नम हो गई थीं। आंखें नम होने से आप क्या समझते हैं? तो बेटा इस क्वेश्चन का आंसर आप कुछ इस तरह से लिख सकते हैं कि सलीम अली ने पूर्व प्रधानमंत्री यानी चौधरी चरण सिंह के सामने रेगिस्तानी हवा के गर्म झोंकों और उसके दुष्प्रभावों का उल्लेख किया। यदि इस हवा से केरल की साइलेंट वैली को ना बचाया गया तो उसके नष्ट होने का खतरा उत्पन्न हो जाएगा। प्रकृति के प्रति ऐसा प्रेम और चिंता देख करके उनकी आंखें नम हो गई थी। बेटा तीसरा क्वेश्चन जो आपसे यहाँ पर पूछा गया है वो है प्रेमचंद के फटे जूते नामक पाठ में टीले शब्द का प्रयोग लेखक ने किस घटना या संदर्भों को स्पष्ट करने के लिए किया होगा? आपकी अपनी समझ से टीले शब्द का अर्थ क्या होगा?
तो बेटा इसका आंसर आप कुछ इस तरह से दे सकते हैं। टीला शब्द मतलब कि रुकावटें बधाई का प्रतीक हैं। यह सामाजिक कुरीति, अन्याय, भेदभाव को दर्शाता है क्योंकि ये मानव के सामाजिक विकास में बाधाएं। बेटा यहाँ पर ये जो बधाई लिखा हुआ है ना, ये बधाई ना होकर के बाधाएं हैं, यानी टीला शब्द रुकावटें और बाधाओं का प्रतीक है। ठीक है, यह सामाजिक कुरीति, अन्याय, भेदभाव को दर्शाता है क्योंकि ये मानव के सामाजिक विकास में बाधाएं उत्पन्न करती हैं। हमारी समझ में टीला मिट्टी का छोटा सा पहाड़ होता है। ठीक है बेटा, और आपका प्रश्न एक में जो चौथा प्रश्न आपसे पूछा गया है, लास्ट प्रश्न जो पूछा गया है वो है कि प्रेमचंद्र के फटे जूते नामक पाठ एक व्यंग्य लेख है। इस पाठ को पढ़ करके आपके मन में क्या विचार आया? इस पाठ को पढ़कर आपको लेखक की कौन सी बातें आकर्षित करती हैं? तो बेटा इसका आंसर आप इस तरह से लिख सकते हैं कि लेखक ने व्यंग्यात्मक शैली में महान साहित्यकार प्रेमचंद के विशेषताओं का चित्र प्रस्तुत किया है। इसके साथ साथ लेखक ने स्वयं की दिखावे की प्रकृति पर व्यंग करते हुए सामाजिक कुरीतियों पर भी प्रहार किया है। ठीक है बेटा, तो ये थे आपके चार प्रश्न जो कि हिस्सा थे खंड का के प्रश्न एक का, और बेटा ये दो दो नंबर के प्रश्न थे। ठीक है बेटा, अब है आपका प्रश्न नंबर टू। इनके आंसर भी आपको 25 से 30 शब्दों में देने हैं। तीन प्रश्नों को आपको यहाँ पर करना है और वो तीनों प्रश्न आपके दो दो नंबर के प्रश्न हैं, जिसमें पहला प्रश्न है आपका, कैदी और कोकिला नामक कविता में कवि ने हथकड़ियों को गहना क्यों कहा है? हाथ में पहने जाने वाले अन्य गहनों के बारे में आप क्या जानते हैं? देख लेते हैं इसका आंसर बच्चे। इसके आंसर में आप लिख सकते हो कि कवि ने लोहे की हथकड़ियाँ गहनों के समान है। कवि के लिए कवि मानता है कि लोहे की जो हथकड़ियाँ हैं वे गहनों के समान हैं। कवि अंग्रेज सरकार द्वारा पहनाई गई उन बेड़ियों को बंधन नहीं समझता, क्योंकि उन्होंने किसी गलत कार्य के लिए ये बेड़ियाँ नहीं पहनी, ये उनके लिए गौरव की बात है। इसलिए कवि ने हथकड़ियों को गहना कहा है। इसके अलावा आपको क्या बताना था कि आप हाथ में पहनने और हाथ में पहनने वाले और किन गहनों के बारे में जानते हैं। तो बेटा हाथ में चूड़ियाँ पहनी जाती हैं, हाथ में ब्रेसलेट पहने जाते हैं, हाथ में अंगूठी पहनी जाती है, है ना। तो इस तरह से आप इस चीज़ को भी आगे लिख सकते हैं। सेकेंड क्वेश्चन बेटा जो आपसे पूछा गया है कि कैदी और कोकिला नामक कविता में कोयल की कूक के बारे में कवि की क्या प्रतिक्रिया थी? कोयल के बोलने को कोयल की कूक कहा जाता है, इस तरह कौवे के बोलने को क्या कहा जाता है? तो यहाँ पर आपको इस चीज़ का जवाब देना है। देख लेते हैं इसका आंसर बेटा। इसमें आप लिख सकते हैं बच्चे कि कोयल की कूक सुनकर, सॉरी, कोयल की कूक सुनकर कवि को ऐसा लगता है जैसे कोयल उसके लिए कोई महत्वपूर्ण संदेशा लेकर आई हो अथवा उसकी कोई विवशता हो, इसलिए कोयल ने सुबह होने का इंतजार नहीं किया, अन्यथा वह असमय इस प्रकार नहीं कूकती। जो आपका थर्ड क्वेश्चन इसी में पूछा गया है गा, वो है बच्चे काम पर जा रहे हैं। बेटा देखो यहाँ पे चार प्रश्न हैं, इन चार में से आपको कोई तीन करने हैं। बेटा आपका तीसरा प्रश्न इसी में पूछा गया है, बच्चे काम पर जा रहे हैं कविता में कवि बच्चों के काम पर जाने को धरती के एक बड़े हादसे के समान क्यों बताया है? आपके अनुसार बच्चों का मुख्य काम क्या होना चाहिए? तो इसका आंसर देख लेते हैं बेटा। इसमें आप लिख सकते हैं, बच्चे किसी भी देश समाज के भविष्य का आईना और उसकी प्रगति का एक अहम हिस्सा होते हैं। यदि समाज में इस महत्वपूर्ण अंग को उचित देखभाल और अवसर प्रदान नहीं किया जाएगा तो समाज प्रगति कैसे करेगा? सभी बच्चे एक समान होते हैं, उन्हें उनके बचपन से वंचित रखना अपने आप में घोर अपराध है तथा अमानवीय कर्म है। इसलिए बच्चों का काम पर जाना धरती के लिए एक बड़े हादसे के समान है। बेटा ये आपका दो नंबर में प्रश्न था। बेटा इसी प्रश्न नंबर टू में आपको एक और प्रश्न दिया गया है। चार प्रश्न दिए गए हैं जिसमें से कोई भी तीन जो आपको आते हैं आप वो कर सकते हैं। चौथा प्रश्न है, आपने अपने शहर में बच्चों को कब कब और कहाँ कहाँ काम करते हुए देखा है? यह देखकर आपके मन में क्या विचार आता है? इसका आंसर हम यहाँ पर लिख सकते हैं। तो मैंने अपने शहर में बच्चों को चाय की दुकानों पर, होटलों पर, ढाबों में बर्तन साफ करते हुए देखा है, रास्ते पर लगे हुए ठेलों पर, घरों में काम करते हुए, घरों घरेलू नौकरों के रूप में देखा है, निजी कार्यालयों में काम करते देखा है। और भी बेटा बहुत सारी जगह होंगी जहाँ पर आपने छोटे बच्चों को काम करते हुए देखा है, आप उन जगह को भी यहाँ पर मेंशन कर सकते हो। तो आपकी अपनी समझ से बच्चों का मुख्य काम पढ़ाई लिखाई होना चाहिए। यदि बच्चे पढ़ेंगे लिखेंगे तो निश्चित तौर पर देश और समाज के साथ साथ उनके खुद के परिवार की भी उन्नति होगी। बेटा अब आ जाते हैं हमारे खंड का के लास्ट चरण पे, प्रश्न तीन पर। और बेटा यहाँ पर आपको सिर्फ दो प्रश्नों के उत्तर देने हैं। तीन प्रश्न आपको दिए गए हैं, कोई भी दो जो आपको आते हैं आप वो कर सकते हैं। साठ शब्दों में बेटा आपको आंसर लिखना है और प्रत्येक प्रश्न जो है आपका तीन नंबर का है।
तो इसके अंदर जो आपको पहला प्रश्न पूछा गया है वो है, मेरे संग की औरतें पाठ में लेखिका के नानी की आज़ादी के आंदोलन में किस तरह की भागीदारी रही थी। अपने दैनिक व्यवहार के संदर्भ में अपने नानी अथवा दादी से मिली किसी एक सीख के बारे में लिखिए। तो दादी और नानी की एक सीख जो आपको मिली है उसके बारे में भी आपको बताना है। तो बेटा इसके आंसर में आप लिख सकते हैं कि लेखिका की नानी वैसे तो प्रत्यक्ष रूप से आज़ादी के आंदोलन में किसी प्रकार की भागीदारी नहीं रही है। उन्होंने स्वतंत्रता की भावना को मन ही मन पनपने दिया। उन्होंने कभी पति के अंग्रेजी शौकों, शौकों को स्वीकार नहीं किया। उनके पति अंग्रेजों के भक्त थे, फिर भी नानी ने कभी अंग्रेजों की जीवन शैली को नहीं अपनाया। नानी ने अपनी बेटी की शादी क्रांतिकारी से करने की इच्छा व्यक्त की, जिससे कि उनके देश प्रेम की भावना का पता चलता है। उनका सबसे बड़ा योगदान यह है कि इस विवाह की घटना के एक उदाहरण, घटना से एक उदाहरण प्रस्तुत किया और देश के क्रांतिकारियों को भी बड़ी प्रेरणा प्रदान की। अन्य लोग भी इस कार्य में उनके साथ हैं। इस तरह अप्रत्यक्ष रूप से लेखिका की नानी की स्वतंत्रता आंदोलन में भागीदारी रही है। बेटा इसी के अंदर जो आपको सेकंड क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है वो है रीढ़ की हड्डी नामक पाठ के आधार पर समाज में महिलाओं को उचित गरिमा दिलाने हेतु आप कौन-कौन से प्रयास कर सकते हैं। ठीक है, पाठ में इस विषय में क्या प्रयास किया गया है, ठीक है, ये चीज़ आपको यहाँ पर देखनी है। इसका आंसर हम देख लेते हैं बेटा। यहाँ है समाज में महिलाओं को उचित गरिमा दिलाने हेतु हम प्रयास कर सकते हैं कौन-कौन से। सबसे पहले स्त्री शिक्षा को बढ़ावा दिया जा सकता है। दूसरा, अपने समय की महान एवं विदुषी स्त्रियों का उदाहरण हमें समय-समय पर समाज में प्रस्तुत करते रहना चाहिए, जिससे कि लोग उससे प्रेरणा ले सकें। तीसरा, महिलाओं के मान सम्मान का ध्यान रखना चाहिए, समय-समय पर उनको पुरस्कृत किया जाना चाहिए। मीडिया आदि के द्वारा उनके अस्तित्व की गरिमा का ध्यान रखना चाहिए। अश्लील चित्र, गीत, संगीत आदि पर प्रतिबंध लगाना चाहिए। लड़के और लड़की को समान अधिकार मिलने चाहिए। हमें महिलाओं को हीन दृष्टि से नहीं देखना चाहिए। महिलाओं को उचित सम्मान देना चाहिए। महिलाओं को उनकी इच्छा के अनुसार हर क्षेत्र में आगे बढ़ने का प्रोत्साहन देना चाहिए। और ये सारे आठ पॉइंट हम लिख सकते हैं। क्यों? क्योंकि ये प्रश्न है आपका तीन नंबर का। अच्छा बेटा, एक चीज़ मैं यहाँ पर आपको ज़रूर बताऊंगी। जैसे कि आपने अभी इस चीज़ को पढ़ लिया, तो आप लोग ज़रूर मुझे बताएं कि महिला दिवस, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाएगा, ठीक है। और इसका सभी आंसर मुझे कैसे देंगे? कमेंट बॉक्स में। आप जितने भी बच्चे मेरी ये वीडियो देख रहे हैं, इस क्वेश्चन का आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है।
क्वेश्चन नंबर गा है, माटी वाली पाठ के आधार पर बताइए कि भूख मीठी कि भोजन मीठा से आपका क्या अभिप्राय है। बेटा ये तीसरा प्रश्न है। इधर तीन प्रश्न में से कोई से भी दो प्रश्न आपको करने थे जो आपको आते हैं, तो इस प्रश्न का आंसर भी यहाँ पर आप देख लीजिए कि भूख और भोजन का आपस में गहरा संबंध है। स्वाद भोजन में नहीं होता बल्कि मनुष्य को लगने वाली भूख में होता है। भूख लगने पर रूखा सूखा भोजन भी स्वादिष्ट लगता है और भूख ना होने पर स्वादिष्ट भोजन भी बेस्वाद लगता है। तो इसका आंसर आप यहाँ पर दे सकते हैं। इसके बाद है बेटा खंड खा। खंड खा भी आपका खंड का की तरह 20 नंबर का ही आने वाला है और यहाँ पर आपको लिखना है। और क्या लिखना है, आपको कुछ अनुच्छेद दिए गए हैं, ठीक है, संकेत बिंदु भी साथ में दिए गए हैं। आपको उन संकेत बिंदुओं के आधार पर 150 शब्दों में अनुच्छेद लिखना है। तो बेटा ये जो लिखने वाला काम है ये आपको खुद करना है। पॉइंट क्या है यहाँ पर, ऑनलाइन पठन पाठन से क्या लाभ है, इसके अंदर क्या आप लिखोगे, भूमिका लिखोगे, ऑनलाइन पठन पाठन के तरीके लिखोगे, ऑनलाइन पठन पाठन में छात्रों ने अभिभावकों को जो योगदान है वो लिखोगे, ऑनलाइन पठन पाठन की क्या सीमाएं रही, ऑनलाइन पठन पाठन यानी कि पढ़ना और पढ़ाना, पठन और पाठन से समझ रहे हो ना, उसकी उपयोगिता भी लिखनी है और लास्ट में उससे क्या निष्कर्ष निकलता है, क्या उपसंहार होता है वो लिखना है। दूसरा है बेटा पानी बचाओ और जीवन बचाओ, ठीक है, पानी बचाओ और जीवन बचाओ में भूमिका आ गई, पानी की उपलब्धता, पानी हमारे जीवन में क्या ही महत्व रखता है, पानी की क्या उपयोगिता है और लास्ट में क्या निष्कर्ष निकलता है। तीसरा है बेटा देश के प्रति हमारी जिम्मेदारियां ही हमारी देशभक्ति है, तो इसमें भी सबसे पहले भूमिका आ जाएगी। देश के प्रति हमारी जिम्मेदारियां क्या हैं वो आपको बतानी है। जिम्मेदारियों का निर्वाह क्यों आवश्यक है, निर्वाह मतलब जिम्मेदारियों को क्यों पूरा करना चाहिए, क्यों निभाना चाहिए, वो क्यों जरूरी है, ठीक है। और तीसरा, यदि हम जिम्मेदारियां नहीं निभाएंगे तो क्या होगा, जो भी गलत इफेक्ट पड़ेगा उसका वो चीज़ यहाँ पे बतानी है। पांचवा है समाज को हम किस तरह से संतुलित रख सकते हैं, ठीक है, और लास्ट में निष्कर्ष। तो ये तीन टॉपिक यहाँ पर आपको दिए गए हैं और तीन टॉपिक में से जो भी टॉपिक आपको इजी लगे उस टॉपिक पे आपको लिखना है और डेढ़ सौ शब्दों में कम से कम आपको लिखना है, डेढ़ सौ से ज़्यादा भी नहीं लिखना है बेटा। पांचवा क्वेश्चन जो है आपका, ये आपका पाँच नंबर के लिए है और इसके अंदर आपको लिखना है कि आपकी गली में आ, नालियों की उचित सफाई और रखरखाव न होने के कारण बीमारियां फैल रही हैं। इससे बचाव के लिए नगर निगम अधिकारी को लगभग 120 शब्दों में यहाँ पर आपको पत्र लिखना है। अगर आप ये पत्र नहीं लिखते हैं तो आप नीचे वाला लिख सकते हैं, यानी कि गणतंत्र दिवस के अवसर पर आपके देश में मनाए जाने वाले समारोह के बारे में बताते हुए अपने मित्र को 120 शब्दों में एक पत्र आपको यहाँ पर लिखना है। यहाँ पर है बेटा आपका छठे का का, ये आपका ढाई अंक का प्रश्न है और इसके अंदर आपको कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन की उपलब्धता के बारे में संबंधित अधिकारी से बात करते हुए 50 शब्दों का एक संवाद तैयार करना है। अगर आप इस टॉपिक पे नहीं लिख सक लिख पा रहे हैं तो आपको दूसरा टॉपिक दिया गया है। आपको भेजे जाने वाले कार्यपत्रक के सवालों के हल के विषय में अपने सहपाठी से की गई बातचीत पर आपको 50 शब्दों में आकर्षक संवाद तैयार करना है। इसके अलावा बेटा आपको एक और मतलब ढाई नंबर का एक और यहाँ पर प्रश्न दिया गया है जिसके अंदर आपको एक और संवाद लिखना है और उसका टॉपिक है कि आपकी गली में सब्जी विक्रेता के साथ साथ आपके माता या पिता के साथ होने वाली बातचीत, ठीक है, माता पिता सब्जी खरीद रहे हैं सब्जी वाले से, तो वो वाला संवाद आपको यहाँ पर पचास शब्दों में लिखना है। ये अगर आपको ये चीज़ भी नहीं समझ आ रही है तो इसके साथ आपको एक ऑप्शन दिया गया है, वो ये है कि आप बात कर रहे हैं अपने दोस्त के साथ आपकी आने वाली परीक्षाओं के बारे में और आपको ये वाली बातचीत यानी ये वाला संवाद पचास शब्दों में लिखना है और इसके लिए मिलेंगे आपको ढाई नंबर। ढाई नंबर का पेपर और आपका रहता है। इसके अंदर आपको एक लघु कथा लिखनी है। लघु कथा आपकी चालीस शब्दों की होनी चाहिए और वो है बचाव ही सर्वोत्तम सुरक्षा है, ठीक है। अगर बेटा आपको ये वाला नहीं आता तो आप इसके नीचे वाला कर सकते हैं, स्वस्थ रहना खान पान की आदतों पर भी निर्भर है, ठीक है बेटा। इसके अलावा जो दूसरा लघु कथा आपको लिखनी है वो है सहयोग की भावना के विकास, सहयोग की भावना विकास हेतु आवश्यक है। इस पर आपको चालीस शब्दों में एक लघु कथा लिखनी है और मित्र ही मित्र के काम आते हैं। लघु कथा का मतलब समझते हो ना, एक छोटी सी कहानी जो कि चालीस शब्दों में लगभग ख़त्म ही हो जाए, ठीक है। तो अगर आपको इन दोनों में से जो भी टॉपिक आता है आप उस टॉपिक पर लिख सकते हैं, एक छोटी सी कहानी बना सकते हैं चालीस शब्दों की। इस पर मिलेंगे आपको ढाई नंबर। तो बेटा ये था आपका खंड खा जो था आपका लेखन और खंड का जो कि आपकी पाठ्यपुस्तक पर आधारित था। तो आशा करती हूँ बच्चों आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, समझ आई होगी। इसी तरह की और वीडियो देखने के लिए बेटा मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को भी प्रेस कर दो।